नमस्कार बच्चों। थ्री d geometry चल रही थी हमारी और थ्री d geometry में miscellaneous एक्सरसाइज यानी विविध प्रश्नावली चल रही थी और पहले वीडियो में बारह नंबर, प्रश्न नंबर बारह तक के हमने कर लिए थे। अब आते हैं प्रश्न नंबर तेरह पर। प्रश्न नंबर तेरह ये कहता है find the equation of the plane यानी उस तल का समीकरण ज्ञात करो। Equation of plane find out करना है आपको। पासेस थ्रू किसी point minus one three two से जाती है और वो प्लेन परपेंडिकुलर है, जो प्लेन हमें चाहिए वो परपेंडिकुलर है x plus two y plus three z is equal to five इस प्लेन के। इस प्लेन को हम एल वन या मैं पाई वन मान लेती हूँ, क्योंकि पहले हालाँकि मैं प्लेन के लिए भी एल वन यूज़ कर गई, पाई वन मान लीजिए। एल वन बेसिकली लाइन के लिए कर लेते हैं, लेकिन एल वन में भी कोई नुकसान नहीं है। और दूसरे एक और प्लेन पर भी परपेंडिकुलर है, three x plus three y plus z equal to zero, ये दूसरा प्लेन है। तो हमें जो प्लेन चाहिए वो इस पर भी लंब है, वो इस पर भी लंब है और इससे पास होता है। तो ये हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन को फिर से समझिए। क्वेश्चन ये कहता है कि उस तल का समीकरण ज्ञात कीजिए जो इस बिंदु से तो होकर गुजरता है और जो इस पर भी परपेंडिकुलर हो और इस पर भी परपेंडिकुलर हो। अब इक्वेशन ऑफ प्लेन अगर हमें चाहिए तो बेसिकली इक्वेशन ऑफ प्लेन हम कैसे निकालेंगे? A x plus b y plus c z, अगर मैं उसकी बात करती हूँ कार्टेशियन फॉर्म में, क्योंकि कार्टेशियन फॉर्म में और बल्कि किसी पॉइंट से जाने वाले प्लेन की इक्वेशन जो है फॉर्मूला वो होगा a into x minus x one plus b into y minus y one plus c into z minus z one बराबर ज़ीरो। ये है फॉर्मूला आपका। तो जो प्लेन हमें चाहिए वो इस पॉइंट से जा रहा है, इसका मतलब एक्स वन की value minus one, y one की वैल्यू थ्री और z one is two. Point तो पता चल गया। अब ए बी सी क्या है? ए बी सी जो प्लेन हमें चाहिए उस पर जो अभिलंब है उसकी दिक अनुपात है। तो इसी तरह से ये जो प्लेन है, जो प्लेन दिया हुआ है उसमें एक्स वाई और जेड के जो कोफिशिएंट्स हैं वो इस प्लेन के पर जो लंब हैं उसके दिक अनुपात है, यानी वन टू थ्री पहले वाले प्लेन के दिक अनुपात है और थ्री थ्री ज़ीरो दूसरे प्लेन के अनु, दिक अनुपात है, दूसरे प्लेन के अभिलंब के दिक अनुपात है। अब आप इसको यूँ देखिए कि ये आपका एक प्लेन है, ये कोई दूसरा प्लेन है, यूँ, ये दोनों 90 डिग्री हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, कैसे भी हो सकते हैं। अब एक ऐसा प्लेन चाहिए जो इस पर भी 90 डिग्री बनाए, इस पर भी 90 डिग्री बनाए, तो वो प्लेन ऐसा होगा, इस पे भी और इस पे भी दोनों पर 90 डिग्री का बनाएगा। तो अब ये पहला प्लेन है, प्लेन पाई वन मान लेते हैं। दूसरा प्लेन जो हमें चाहिए वो इस पे 90 डिग्री का कोण बनाए, तो ये इस तरह का कोई प्लेन चला गया, ताकि जहाँ पर ये एक दूसरे को काट रहे हैं वो लाइन बनेगी और इनमें 90 डिग्री का एंगल बनेगा। ये एंगल जो होगा इस लाइन में और इस लाइन में 90 डिग्री का एंगल होगा। अब ये जो पहला प्लेन था इस पर अभिलंब लाइन है, यानी एन वन है मान लीजिए, अभिलंब एन वन वेक्टर, तो इसकी जो दिक अनुपात है वो वन टू थ्री है, वन टू थ्री। और ये वाला जो प्लेन हमें चाहिए उसके दिक अनुपात ए बी सी हैं, तो इस पर जो अभिलंब है उसके दिक अनुपात क्या है, वो भी वो है ए बी सी, आप देख रहे हैं। अब जब ये दोनों 90 डिग्री है और यहाँ ये 90 है, तो ये किस तरह की स्थिति बनी? अगर मैं यहाँ से एक लाइन खींच दूं तो ये एक आपका ये 90 डिग्री है, ये अभिलंब है पहले वाला, इस प्ले, ये प्लेन पर एक लाइन खींची है और ये दूसरे वाले, ये जो प्लेन हमें चाहिए उस पर लाइन खींची हुई है, दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल है। इसी लाइन के से किसी पॉइंट से ये 90 डिग्री जा रहा है, तो ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, तो ये भी क्या होगा 90 डिग्री। तो कहने का मतलब ये प्लेन और ये प्लेन का, ये जो दोनों प्लेन हैं, इन दोनों प्लेन के जो अभिलंब हैं, जो इन पे नब्बे नाइन्टी नाइन्टी डिग्री पर नॉर्मल्स जो हैं, वो भी एक दूसरे पर 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो अगर ये दोनों 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे, इसका मतलब इसका दिक अनुपात और इसके दिक अनुपात का गुणनफल का सम, यानी corresponding multiplication, corresponding multiplication of this direction ratios और फिर उसका सम, यानी ये वाला formula A one A two plus B one B two plus C one C two बराबर ज़ीरो, क्योंकि एन एन वन वेक्टर इसका है, एन वेक्टर इसका है, तो ये एन वन और एन वेक्टर दोनों एक दूसरे पे 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो इस तरह से one into A plus two into B plus three into C comes out to zero. तो A plus two B plus three C equal to zero, ये आपकी पहली इक्वेशन बन के आई।
और इसी तरह से ये वाला जो प्लेन है, इसे प्लेन पाई मान लेते हैं। तो ये क्यों आया? क्योंकि pi one is perpendicular pi. इसी तरह से when pi two is perpendicular to pi plane, second plane जो हमें प्लेन चाहिए रिक्वायर्ड प्लेन, उस पर परपेंडिकुलर है, तो three into A plus three into B plus three into one into sorry one into C is equals to zero. ये दूसरी इक्वेशन बनाई। इन दो इक्वेशन से ए बी सी की वैल्यूज निकलेंगी जो कि रेशियोज के फॉर्म में निकलेंगी। तो इसका तरीका क्या होगा, इसमें क्या करते हैं, दो तरीके हैं, या तो इसे वज्र गुणनफल गुणनफल विधि से निकाल लीजिए, तो इसे मैं कर लेती हूँ A upon two into one minus three into three, B upon three into three minus one into one, C upon one into three minus two into three. और इसको के मान लिया लेट, तो A upon two minus nine यानी minus seven, B upon nine minus one यानी eight, C upon three minus six यानी minus three is equals to K. तो इसलिए ए की वैल्यू हो गई माइनस सेवन के, बी हो गया एट के, सी हो गया माइनस थ्री के। और अब वैल्यू यहाँ सब्सिट्यूट कर दोगे, therefore equation of required plane यानी अभिष्ट तल का समीकरण, ए की जगह minus seven K X minus X one की जगह माइनस वन प्लस बी की जगह eight K Y minus Y one की जगह थ्री और सी की जगह minus three K Z minus Z की जेड वन की जगह टू इक्वल टू ज़ीरो। सबको के से डिवाइड कर दिया और फिर मल्टीप्लाई किया minus seven X minus minus plus into minus minus seven plus eight Y, K से सब डिवाइड हो गया, राइट साइड में ज़ीरो था इसलिए के खत्म हो गया, eight Y minus eight three twenty four minus three Z plus three two six, three into two six आ गया। तो हो गया minus seven X plus eight Y minus three Z और ये हो गया माइनस वन, ये बचा minus twenty five equal to zero. तो equation of required plane is seven X minus eight Y plus three Z plus twenty five equal to zero. ये आपकी इक्वेशन ऑफ रिक्वायर्ड प्लेन आई। तो इस तरह से क्वेश्चन करेंगे आप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन्थ पर।
क्वेश्चन फोर्टीन ये कहता है कि एक पॉइंट ए है, लेट सपोज ए मान लिया पॉइंट का नाम, पॉइंट दिया हुआ है वन वन पी, और दूसरा पॉइंट है बी, इसके कोऑर्डिनेट्स है माइनस थ्री ज़ीरो वन। ये दोनों पॉइंट इक्विडिस्टेंस है, बराबर दूरी पर है। Plane R vector dot three I plus four J minus twelve K plus thirteen is equals to zero, दोनों से बराबर दूरी पर है। ए की इस प्लेन से दूरी और बी की इस प्लेन से दूरी दोनों बराबर है, तो आपसे कहते हैं पी की वैल्यू फाइंड आउट कीजिए। तो अब हम आते हैं कि किसी पॉइंट से किसी प्लेन की दूरी कैसे निकालते हैं। मैं आपको फिर सूत्र याद बता, कराती हूँ। सूत्र जो था वो सूत्र ये था कि अगर कोई वेक्टर, कोई प्लेन है R vector dot N vector बराबर डी, एक प्लेन है और कोई बिंदु है जिसका पोजीशन वेक्टर ए वेक्टर है, किसी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर यानी स्थिति सदिश ए वेक्टर है, तब उनके बीच में जो डिस्टेंस होगा डी, अगर मैं डिस्टेंस डी मान लेती हूँ तो उसका सूत्र होगा आपका D minus A dot N vector upon modulus of N. ये आपका सूत्र है। तो अगर हम इनको कंपेयर करें अब R vector dot three I plus four J minus twelve K is equals to minus thirteen, तो ए वेक्टर यानी पहले इसका ए से प्लेन की दूरी, तल की दूरी, तो यानी इस बिंदु से बात कर रहे हैं के लिए ए वेक्टर यानी ए का पोजीशन वेक्टर जो होगा वो होगा one I plus one J plus P K. ये ए वेक्टर हुआ। एन वेक्टर हुआ आपका three I plus four J minus twelve K और डी की वैल्यू हुई आपकी माइनस थर्टीन। यहाँ सब्सिट्यूट करेंगे तो ये होगा मॉडुलस डी की जगह minus thirteen minus A dot N, तो पहले ए डॉट एन निकाल लेते हैं, A vector dot N vector यानी इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट यानी थ्री इंटू वन यानी three plus four into one यानी four minus twelve into P is minus twelve P, तो ये हो गया सेवन माइनस ट्वेल्व पी, तो ये हो गया seven minus twelve P upon N का मॉडुलस, मॉडुलस एन अगर आप निकालेंगे तो ये होगा थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर, और ये बैठा आपका nine plus sixteen plus one forty four, ये बन गया Minus thirteen minus seven plus twelve P upon ये बन गया वन सिक्सटी नाइन यानी थर्टीन तो ये बन गया आपका twelve P minus twenty upon thirteen. तो ये था आपका सूत्र, मतलब दूरी हो गई बिंदु ए की पी से। अब आते हैं बिंदु बी की तल से दूरी। अब इसके लिए यही सूत्र, अब की बार जो वेक्टर ए आएगा, वेक्टर ए की जगह बी का वो आएँगे स्थिति सदिश, तो minus three I plus zero J plus one K, N vector वही है, तो साथ साथ ए डॉट एन निकाल लेते हैं। ए और एन का minus three into three minus nine plus zero into four zero minus twelve into one यानी माइनस ट्वेल्व, तो ये हो गया माइनस का इक्कीस। तो इस तरह से जो डिस्टेंस है वो होगा डी की जगह माइनस तेरह minus A dot N minus इक्कीस upon under root one sixty nine. तो ये हो गया आपका प्लस का इक्कीस माइनस का तेरह, ये बट बने आपके प्लस इक्कीस माइनस तेरह बन गए आठ अपॉन तेरह। दोनों के का डिस्टेंस बराबर दे रखा है, D one is equals to D two, तो ये होगा twelve P minus twenty upon thirteen is equals to eight upon thirteen. यहाँ से मॉडुलस का साइन जब हटाएँगे तो twelve P minus twenty upon thirteen is equals to, जब मॉडुलस हटाएँगे तो प्लस माइनस आठ अपॉन तेरह हो जाएगा, तेरह से तेरह कट गया, तो ये दो वैल्यूज आएँगी twelve P minus twenty is equals to eight या फिर twelve P minus twenty is equals to minus eight. तो ये हो गया twelve P is equals to twenty eight या फिर twelve P is equals to twenty minus eight यानी कि ट्वेल्व। तो पी की वैल्यू या तो वन होगी या होगी twelve twenty eight upon twelve यानी four seven twenty eight four three twelve यानी सेवन अपॉन थ्री। तो P either seven upon three और पी इक्वल टू वन, दो वैल्यूज इसकी हो सकती हैं। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कहता है? इक्वेशन ऑफ प्लेन निकालनी है आपको, जो कि पास होती है दो प्लेन के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से। Passes through line of intersection of planes. पहला प्लेन जो है उसको पाई वन मान लेते हैं, वो है आपका R vector dot I plus J plus K equal to one, और दूसरा प्लेन है R vector dot two I plus three J minus four K, sorry minus K, it's not minus four K, it's only K, plus four equal to zero. तो ये दो प्लेन हैं। इन दो प्लेन जब भी एक दूसरे को काटते हैं, जहां भी काटेंगे वहां एक लाइन बनेगी और उस लाइन से असंख्य प्लेन, इनफाइनाइट प्लेन पास हो सकते हैं। तो इसमें भी असंख्य प्लेन होंगे, लेकिन इसमें खास बात ये क्या है कि वो plane parallel to axis, axis होना चाहिए and parallel to X axis, X अक्ष के पैरेलल होना चाहिए। जो प्लेन एक्स अक्ष के पैरेलल होगा वो प्लेन, वो प्लेन वाई जेड, वाई और जेड पे आपका 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो ये आपका हुआ। तो अभी तो पहले equation of plane passes through intersection of plane pi 1 and pi 2। तो ये इक्वेशन कैसे निकालते हैं? R vector dot I plus J plus K, इसको उधर ले लेते हैं minus one plus lambda times दूसरे प्लेन की इक्वेशन। ये तरीका बताया था, ये या ये फैमिली ऑफ, अ, प्लेन्स की इक्वेशन जो दो प्लेन के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से जाएगा। तो ये वो प्लेन है। अगर इसको हम फिर प्रॉपर तरीके से लिखते हैं तो ये हो जाएगा R vector dot I plus J plus K plus R vector dot two lambda I, lambda मैं यहाँ मल्टीप्लाई कर रही हूँ, three lambda J minus lambda K plus four lambda is equals to zero. तो अगर इसे हम दोनों को में से आर डॉट कॉमन निकालेंगे तो इन दोनों का सम बैठेगा one plus two lambda i plus one plus three lambda j plus one minus lambda k plus, ये माइनस वन रह गया, minus one plus four lambda और ये माइनस वन यहाँ और लिख लेती हूँ। और ये हो गया four lambda minus one equal to zero. ये आपकी equation of required plane आई, इसे भी नहीं यहीं लिख लेते हैं। अब यहाँ से समझने की बात है, ये एक्स एक्सिस है मान लीजिए पेन, ये आपका वाई एक्सिस है, तो जेड एक्सिस ऐसे आएगा, मैंने बताया था जहाँ मेरा अंगूठा आ रहा है ये, तो ये उंगली जो है, ये उंगली वाई एक्सिस बता रही है, ये जेड एक्सिस। अब एक प्लेन जो है इस एक्स एक्सिस के पैर पैरेलल होगा ऐसे, जैसे मेरा हाथ है ऐसे करके या ऐसे करके देखेंगे आप, ये प्लेन है। तो ये जो पैरेलल है तो इस प्लेन पर जो लंब है, इस प्लेन का जो लंब है वो इस प्लेन पर यहाँ 90 डिग्री का एंगल बनाएगा इधर, और एक्स एक्सिस आपकी ऐसे जा रही थी तो इसका जो प्लेन है वो एक्स एक्सिस पे परपेंडिकुलर होगा, यानी जो प्लेन का अभिलंब है तो इस प्लेन का अभिलंब एक्स अक्ष पर, एक्स एक्सिस पर लंब होगा, परपेंडिकुलर होगा। इंग्लिश में से लिखेंगे normal to this plane is perpendicular to X axis. और दो वेक्टर जब एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होते हैं तो उसके डायरेक्शन कोसाइंस की मल्टीप्लिकेशन का सम, या यूँ कह लो डायरेक्शन रेशियोज का मल्टीप्लिकेशन का सम ज़ीरो होता है। तो इस प्लेन के नॉर्मल के direction ratios, direction ratios of normal to plane one, इस प्लेन वन का डायरेक्शन रेशियोज होंगे one plus two lambda, one plus three lambda और वन माइनस लैम्डा। और एक्स एक्सिस की डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे, one zero zero. Direction cosines या डायरेक्शन रेशियोज, डायरेक्शन रेशियोज ये होते हैं और डायरेक्शन कोसाइंस ये होते हैं और डायरेक्शन रेशियोज भी ये होंगे, क्योंकि इनका जब आप अनुपात लेंगे तो ये यही आएगा।
तो वन ज़ीरो ज़ीरो ही ले लें। तो इस तरह से आपका जब डायरेक्शन रेशियो तो आपका फॉर्मूला वही ए वन यानी one into one plus two lambda plus zero into one plus three lambda plus zero into one minus lambda is equals to zero आएगा। तो ये हो गया one plus two lambda is equals to zero और लैम्डा की वैल्यू आ गई माइनस वन अपॉन टू। अब लैम्डा की वैल्यू यहाँ पर आप माइनस वन अपॉन टू रख के therefore equation of required plane यानी अभिष्ट तल का समीकरण जो होगा वो होगा आपका r vector dot one plus two into minus one upon two i one plus three into minus one upon two j plus one minus minus one upon two k plus four into minus one upon two minus one equal to zero. तो ये आर वेक्टर हो गया ज़ीरो आई, ये minus three upon two, one minus three upon two is minus one upon two j, ये हो जाएगा थ्री अपॉन टू के और ये हो गया माइनस फोर अपॉन टू यानी माइनस टू माइनस वन यानी minus three equal to zero. अगर सबको टू से मल्टीप्लाई कर दें तो r vector minus j vector plus three k vector minus six equal to zero, ये हो गई इक्वेशन ऑफ रिक्वायर्ड प्लेन। इस क्वेश्चन का आंसर आपका पीछे की तरफ कार्टेशियन फॉर्म में दे रखा है। कायदे में जब आपकी वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन थी तो वेक्टर फॉर्म में ही उत्तर आना चाहिए, पर यहीं से आप कार्टेशियन फॉर्म में भी इसका उत्तर निकाल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। आप, आपने इसमें सॉल्व कर लिया और आप देखो कार्टेशियन फॉर्म में से कैसे करेंगे। जब भी किसी वेक्टर इक्वेशन को कार्टेशियन फॉर्म में, ये हमारी इक्वेशन थी रिक्वायर्ड प्लेन की, तो जब भी कार्टेशियन फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो आर वेक्टर की जगह हम लिख देते हैं x i plus y j, जो जनरल पॉइंट है जेड के, तो इसकी जगह आ गया x i plus y j plus z k dot minus j plus three k minus six equal to zero. तो एक्स यहाँ ज़ीरो आई मानते हुए, ज़ीरो आई था ये, तो एक्स खत्म हो गया, माइनस का y plus three z minus six equal to zero तो y minus three z plus six equal to zero Cartesian form में आ गई। तो पीछे से यहाँ मैच कर गई। क्योंकि यहाँ कुछ नहीं कहा था तो आप आंसर इस फॉर्म में भी छोड़ सकते हैं, क्योंकि वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन थी और आपने साथ साथ कार्टेशियन फॉर्म में भी कर दी तो इस तरह से आपका पीछे से आंसर मैच हो गया। तो ये था क्वेश्चन नंबर आपका फिफ्टीन। आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ये कहता है let O be the origin and coordinate of point P दे रखे हैं। Find the equation of plane passing through P and perpendicular to OP. यानी ओ पी ओ ओरिजिन हो गया, उसके कोऑर्डिनेट ये होते हैं। पी जो है वन टू थ्री हो गया, वन टू माइनस थ्री हो गया। कहते हैं एक प्लेन की इक्वेशन बताइए जो पी से तो पास हो, plane passing through P and perpendicular to OP. तो इसका मतलब ओपी क्या हो गया, नॉर्मल हो गया। तो हमारा जो फॉर्मूला लगता था R vector minus A vector dot N vector बराबर ज़ीरो, तो इसमें ए वेक्टर तो जिस पॉइंट से पास हो रहा है तो ए वेक्टर हुआ आपका पी का पोजीशन वेक्टर यानी पी का स्थिति सदिश यानी one i plus two j minus three k. N vector हुआ आपका ओ पी वेक्टर, क्योंकि ओ पी वेक्टर प्लेन के परपेंडिकुलर और एन वेक्टर क्या होता है, प्लेन के परपेंडिकुलर। तो ये आपका ओ पी हो गया वन माइनस जीरो आई यानी one i, two minus zero j यानी two j, minus three minus zero यानी माइनस थ्री के। और अब यहाँ मान रख देंगे तो आर वेक्टर इसको बल्कि और थोड़ा तोड़ लेते हैं फॉर्मूले में ही, तो ए डॉट एन निकाल लेते हैं, I plus two j minus three k dot I plus two j minus three k, तो ये हो गया आपका वन प्लस टू का square plus nine, one plus four plus nine यानी फोर्टीन हो गया। तो ये हो गया R vector dot I plus two j minus three k minus चौदह इक्वल टू ज़ीरो। तो R vector dot I plus two j minus three k बराबर चौदह, ये आपका रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ प्लेन है। वेक्टर फॉर्म में, कार्टेशियन फॉर्म में आर वेक्टर की जगह X I plus Y j plus Z k रखने पर जो इक्वेशन बन के आएगी वो होगा x plus two y minus three z is equals to fourteen. ये आपकी कार्टेशियन फॉर्म हो गई।
और ये होगी वेक्टर फॉर्म। तो ये आंसर आया आपका क्वेश्चन नंबर 16 का। Question number 17, find the equation of plane. Equation of plane निकालना है जो दिए, दो दिए हुए प्लेन के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से जाता है और कोई तीसरा प्लेन है उस पर वो लंब है। तो पहला प्लेन पाई वन मान लेते हैं, तो इसको हम कहेंगे R vector dot I plus two J plus three K minus four equal to zero. दूसरा प्लेन है R vector dot two I plus J minus K plus five equal to zero. दो प्लेन हैं, वो प्लेन दोनों के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से पास होता है और एक तीसरा प्लेन दे रखा है उस पर परपेंडिकुलर है, और तीसरा प्लेन है R vector dot five I plus three J minus six K plus eight equal to zero. तो हमें चाहिए पाई यानी इक्वेशन ऑफ प्लेन, ये हमें चाहिए सच that पाई जो है वो इन दोनों के इंटरसेक्शन से जाए, यानी pi one plus lambda pi two equal to zero में से कोई एक प्लेन ये पाई होगा और ये पाई परपेंडिकुलर होगा पाई थ्री के, यानी ये वाला प्लेन जो हमें चाहिए वो पाई थ्री पे परपेंडिकुलर है। तो जब दो कोई दो प्लेन परपेंडिकुलर होते हैं तो उसके अभिलंब भी परपेंडिकुलर होते हैं, और जब अभिलंब यानी नॉर्मल, और अगर नॉर्मल परपेंडिकुलर होते हैं तो उसके नॉर्मल की जो डायरेक्शन रेशियोज हैं उनका कॉरेस्पॉन्डिंग प्रोडक्ट का सम वो ज़ीरो आएगा। तो पहले equation of plane passing through line of intersection of plane 1 and plane 2, तो इस फॉर्मूले से यानी R vector dot I plus two J plus three K minus four plus lambda times R vector dot two I plus J minus K plus five. इसको, उम, रिफॉर्म करके लिखेंगे तो आर वेक्टर और, अ, इन दोनों में से कॉमन, तो जब ऐड करेंगे R vector I plus two J plus three K plus lambda times two I plus J minus K minus four plus five lambda is equals to zero. तो ये हो गया R vector one plus two lambda I के coefficient, two plus lambda J के कोफिशिएंट, थ्री माइनस लैम्डा के के coefficient, minus four plus five lambda is equals to zero. तो ये आपकी इक्वेशन ऑफ प्लेन आ गई, इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लिया। अब ये इक्वेशन वन यानी plane one, plane with equation one and plane pi by three, ये एक दूसरे पर परपेंडिकुलर है। अगर परपेंडिकुलर हैं तो जो इसके दिक अनुपात हैं यानी डायरेक्शन रेशियोज हैं, यानी आई के कोफिशिएंट्स का प्रोडक्ट, जे के कोफिशिएंट का प्रोडक्ट, के के कोफिशिएंट का प्रोडक्ट का सम जीरो आएगा। यानी five into one plus two lambda plus three into two plus lambda minus six into three minus lambda comes out zero. तो हो गया five plus ten lambda, six plus three lambda minus eighteen plus six lambda equal to zero. Ten plus three thirteen, thirteen plus six nineteen lambda, और ये हो गया eleven minus eighteen is equals to zero. तो nineteen lambda minus seven equal to zero, तो lambda comes out to seven upon nineteen. तो इसलिए equation of required plane R vector dot one plus two into seven upon nineteen I, two plus seven upon nineteen J, three minus seven upon nineteen K, minus four plus five into seven upon nineteen is equals to zero. तो R vector dot nineteen plus fourteen यानी thirty three I upon nineteen, thirty eight plus seven forty five upon nineteen J, nineteen three fifty seven minus seven यानी fifty upon nineteen K, nineteen into four, ये हुआ आपका नाइनटीन Minus seventy six plus thirty five तो पैंतीस और छः minus forty one upon nineteen equal to zero. सबको नाइनटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो R vector dot thirty three i plus forty five j plus fifty k minus forty one equal to zero. ये आपकी इक्वेशन ऑफ रिक्वायर्ड प्लेन हुई जो हमें चाहिए था। कार्टेशियन फॉर्म में अगर कन्वर्ट करते हैं तो इसमें x i plus y j plus z k रख के फिर मल्टीप्लाई करेंगे तो बनेगा thirty three x plus forty five y plus fifty z minus forty one equal to zero. ये हमारी कार्टेशियन फॉर्म में आएगी वेक्टर इक्वेशन कार्टेशियन, दोनों साथ साथ निकाल दी। अभी चेक करते हैं आंसर। ये था क्वेश्चन नंबर आपका सेवनटीन। आते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पर। क्वेश्चन नंबर एटीन कहता है find the distance of point, एक पॉइंट पी दिया हुआ है minus one minus five minus ten. इस पॉइंट का डिस्टेंस ज्ञात करना है, फाइंड आउट करना है लाइन और प्लेन के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से। लाइन एल वन दे रखी है आपको, आर वेक्टर बराबर two i minus j plus two k plus lambda three i plus four j plus two k, ये लाइन है। और प्लेन दे रखा है R vector dot i minus j plus k बराबर फाइव। लाइन और प्लेन के इंटरसेक्शन से जो पॉइंट होगा जो दो और उन उसका पी से डिस्टेंस निकालना है। तो हम कहते हैं let Q is the point of intersection of line L one and plane pi one. Pi मान लो या पाई वन कह लो, एक ही बात है। तो कभी भी प्रतिच्छेदन निकालते हैं यानी इंटरसेक्शन निकालते हैं, हमने माना क्यू प्रतिच्छेदन बिंदु है लाइन एल का और प्लेन पाई का, तो हमने कहा क्यू पॉइंट है। तो अब कभी प्रतिच्छेदन निकालने का तरीका होता है कि आर की वैल्यू जो आर वेक्टर है दोनों का, यानी कॉमन पॉइंट है, आर वेक्टर लाइन पे किसी पॉइंट को बता रहा है, ये आर वेक्टर प्लेन पर किसी पॉइंट को बता रहा है। अब जहाँ पर ये प्लेन और ये लाइन का प्रतिच्छेदन अगर होता है तो ये वाला जो पॉइंट है, ये प्लेन के ऊपर भी है, ये इस लाइन के ऊपर भी है तो ये दोनों को सेटिस्फाई करेगा। तो इस तरह से जब सेटिस्फाई करेगा तो इसका कोई भी पॉइंट हमने मान लिया आर वेक्टर है, ये आर वेक्टर इस पर भी लाई करेगा तो आर वेक्टर की जगह ये पूरी वैल्यू यहाँ रखकर हम लेमडा की वैल्यू निकालेंगे। तो आप इसे यहाँ रखेंगे, आर वेक्टर की जगह रखा हमने two i minus j plus two k plus three lambda i plus four lambda j plus two lambda k, ये इस आर की जगह रखा और ये आपका i minus j plus k equal to five. इसे फिर से ठीक करेंगे, इसे two plus three lambda i के कोफिशिएंट हो गए, two plus four lambda j के कोफिशिएंट हो गए, sorry minus one minus one plus four lambda और two plus two lambda k के कोफिशिएंट हो गए, dot i minus j plus k equal to five. अब जब डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो आई के कोफिशिएंट यहाँ वन और यहाँ two plus three lambda into one plus minus one plus four lambda into minus one plus two plus two lambda into one equal to five. तो ये हो गया two plus three lambda plus one minus four lambda two plus two lambda equal to five. Three plus two five lambda minus four lambda is lambda, two plus two four plus five one five equal to five. तो लैम्डा की वैल्यू हो गई ज़ीरो। लैम्डा की वैल्यू ज़ीरो होते ही आपका जो पॉइंट हुआ क्यू, आर वेक्टर क्या होगा? आर वेक्टर यानी पॉइंट क्यू का जो पोजीशन वेक्टर है ओ क्यू कह लेंगे इसे, तो आर वेक्टर हो जाएगा two i minus j plus two k, और या कहोगे पी क्यू के कोऑर्डिनेट हुए आपके टू माइनस वन टू। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर एटीन। सॉरी, आपको तो डिस्टेंस निकालना है, तो ये क्यू निकल गया, ये पी निकल गया, तो पी क्यू जो होगा वो होगा आपका फॉर्मूला दो पॉइंट के बीच में x one y one z one और x two y two z two दो पॉइंट हैं, तो इनके बीच में जो डिस्टेंस होता है x two minus x one का square plus y two minus y one का square plus z two minus z one का स्क्वायर, तो ये हो गया two minus minus one का square plus minus one minus minus यानी प्लस का फाइव का स्क्वायर और two two minus minus ten यानी टू प्लस टेन का स्क्वायर। तो ये हो गया थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, ये हो गया वन सिक्सटी नाइन, यानी थर्टीन जो है डिस्टेंस हो गया, थर्टीन इकाई आपका जो भी यूनिट है वो आपका डिस्टेंस हो गया। ये था क्वेश्चन नंबर एटीन। आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर। कहते हैं वेक्टर इक्वेशन फाइंड आउट कीजिए लाइन की, इक्वेशन ऑफ, और वो भी वेक्टर इक्वेशन, यहाँ क्लियर बताया हुआ, equation of line find out करना है, पासिंग थ्रू किससे होके गुजर रही है, पॉइंट वन टू थ्री से, और पैरेलल है and parallel to planes, line जो है, जो लाइन हमें चाहिए पैरेलल है पहले plane R vector dot I minus J plus two K बराबर पाँच, और पैरेलल है दूसरे प्लेन पर three I plus J plus K equal to six. हम जानते हैं इक्वेशन ऑफ लाइन जो किसी पॉइंट से जाता हो और किसी वेक्टर बी के पैरेलल हो, तो हम उस इक्वेशन जो फॉर्मूला लगाते हैं, इक्वेशन ऑफ लाइन के लिए जो फॉर्मूला निकालते हैं वो होता है वेक्टर ए, जहाँ ए उस पॉइंट का स्थिति सदिश है, प्लस लैम्डा बी वेक्टर, इस तरह से हम निकालते हैं। तो हम कहते हैं ए वेक्टर तो हमारा हो गया one I plus two J plus three K, right. अब बी वेक्टर जो है, बी वेक्टर को हम कहते हैं, लेट सपोज बी वेक्टर है, इसे ले लेते हैं X I plus Y J plus Z K. अब ये प्लेन है आपका और ये एक लाइन है, ये दोनों पैरेलल हैं। अगर ये दोनों एक दूसरे पैरेलल हैं तो जो प्लेन है, प्लेन पर जो अभिलंब होगा वो प्लेन पर नब्बे डिग्री का कोण होगा। तो जो प्लेन पर अभिलंब था वो अभिलंब लाइन पर भी 90 डिग्री का कोण बनाएगा। यानी ये जो पहले वाले प्लेन से पैरेलल थी, तो ये वाला जो वेक्टर है, ये वेक्टर और ये वेक्टर दोनों क्या होंगे, एक दूसरे पर 90 डिग्री का कोण बनाएँगे। तो अगर इसको मैं R vector dot N vector बराबर डी से कंपेयर करूँ तो ये एन वन वेक्टर ये हुआ, तो एन वन वेक्टर हुआ हमारा I minus J plus two K, और इसको एन टू मानो तो एन टू वेक्टर हुआ दूसरे प्लेन का जो नॉर्मल है three I plus J plus K. तो जो बी वेक्टर है वो एन वन के भी परपेंडिकुलर है और जो बी वेक्टर है वो एन टू के भी परपेंडिकुलर है। तो इस तरह से ये दोनों परपेंडिकुलर होंगे तो B dot N one zero होगा, बी डॉट एन टू भी ज़ीरो होगा। तो इस तरह से, और इसमें भी इससे ज़्यादा क्या होगा कि ये इसकी भी ज़रूरत नहीं है, ये बी वेक्टर है तो बी वेक्टर एन वन से परपेंडिकुलर है, हम कहेंगे B vector perpendicular to N one है और B vector perpendicular to N two है, दोनों बातें सही होगी। तो N one cross N two की बात अगर हम करें, N one cross N two, तो वो क्या होगा, वो पैरेलल टू बी वेक्टर होगा। तो ये जो लाइन थी वो बी वेक्टर के पैरेलल है, तो हम सीधा कह सकते हैं B vector N one cross N two हो सकता है। तो बी वेक्टर को हमने N one cross N two मान लिया, तो N one cross N two का मतलब हुआ आई जे के और वन माइनस वन टू और थ्री। अब इसे बी वेक्टर को ये मानने की ज़रूरत नहीं है, हम इसको इस ढंग से कर लेंगे क्योंकि बी वेक्टर लाइन के पैरेलल है और N one cross N two भी लाइन के पैरेलल है, तो बी वेक्टर को हमने N one cross N two मान लिया। तो ये हो गया थ्री वन वन। तो इस तरह से आई के गुणांक होंगे माइनस वन माइनस टू यानी माइनस थ्री, जे के गुणांक होंगे वन माइनस सिक्स, के के गुणांक होंगे वन माइनस माइनस यानी प्लस का थ्री। तो माइनस थ्री आई प्लस का फाइव जे प्लस का फोर के, ये बी वेक्टर हो गया। देयरफॉर इक्वेशन ऑफ लाइन जो हो गई वो हो गया आर वेक्टर बराबर I plus two J plus three K plus lambda times minus three I plus five J plus four K. ये आपकी वेक्टर इक्वेशन ऑफ लाइन हो गई। फिर से याद दिला देती हूँ, अगर ये फॉर्मूला इक्वेशन ऑफ लाइन का, इसका मतलब होता है लाइन इस बिंदु से जा रही है और किसी वेक्टर बी के पैरेलल है। एन वन बी पर परपेंडिकुलर था, एन टू भी बी पे परपेंडिकुलर था, परंतु इसलिए N one cross N two जो कि एन वन पर परपेंडिकुलर है, एन टू पे परपेंडिकुलर है, N one, N one cross N two आपका एन वन पर भी परपेंडिकुलर है और एन टू पे भी परपेंडिकुलर है, इन दोनों पे ये परपेंडिकुलर है। तो इसका मतलब N one cross N two parallel हो गया बी के, तो इसे हमने बी मान लिया, क्योंकि बी क्या है, कोई भी वेक्टर जो इन दोनों के इस लाइन के पैरेलल हो। तो हमने इसे ही बी मान लिया और इस तरह से ये आपकी इक्वेशन आ गई। ये था क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन 20 पर आते हैं। यही क्वेश्चन है, लेकिन अब की बार आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, कहते हैं वेक्टर इक्वेशन ही निकालनी है। लाइन थोड़ा फर्क है, पहले वाले में प्लेन्स के थी, अब की बार एक वेक्टर इक्वेशन ऑफ लाइन निकालनी है जो किसी point one two minus four के जाती है, से जाती है। एंड ये लाइन एल वन अगर हम एल मान लेते हैं लाइन को, तो एल जो परपेंडिकुलर है दो लाइंस के, और लाइन दे रखी है, पहली लाइन जो दे रखी है x minus eight upon three, y plus nineteen upon minus sixteen, z minus ten upon seven, ये एक लाइन दे रखी है। एक दूसरी लाइन दे रखी है x minus fifteen upon three, y minus twenty nine upon eight, z minus five upon minus five. कहते हैं एक लाइन की इक्वेशन फाइंड आउट कीजिए। हमने उस इक्वेशन अगर एल मानते हैं तो वो एल वन और एल टू दोनों पे परपेंडिकुलर है, तो ये बिल्कुल वैसी ही इक्वेशन होगी, पर यहाँ आपको चाहिए वेक्टर इक्वेशन, राइट। तो ये लाइन एल वन है, तो लाइन एल वन को अगर अब या तो आप इसको पहले वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, तो अगर एल वन आपकी आर वेक्टर बराबर A A one plus lambda B one vector के फॉर्म में है, तो बी वन वेक्टर जो होगा वो होगा three i minus sixteen j plus seven k. ऐसे ही जो एल टू लाइन को अगर हम इसी फॉर्म में लाएंगे, आर वेक्टर बराबर A two vector plus lambda B two vector, तो बी टू वेक्टर होगा आपका three i plus eight j minus five k. A one का जो ए वन के कोऑर्डिनेट, ए वन यानी वो जिस बिंदु से जाता है तो बिंदु है आठ माइनस उन्नीस दस, हमें इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए हमें ये नहीं चाहिए। अब हमें जो लाइन चाहिए वो इन दोनों पर परपेंडिकुलर है, तो जो इक्वेशन हम लाइन चाहिए एल मान लिया, तो एल जो है वो परपेंडिकुलर टू एल वन है, L perpendicular to L two है, तो इसलिए एल क्या होगी, पैरेलल होगी L one cross L two के। अब हमने कहा माना जो लाइन एल है वो आपने कहा माना वो लाइन है आर वेक्टर बराबर A vector plus lambda B vector, इसका मतलब बी वेक्टर जो है वो I L parallel होगा B one cross B two के, sorry B one cross B two, B one पे भी लंब है, बी टू पे भी लंब है, और एल बी एल वन मतलब एल बी वन और बी टू पे है लंब है, इसका मतलब एल पैरेलल होगा B one cross B two पर, तो इसलिए बी वेक्टर कितना हो गया B one cross B two. और ये निकालेंगे आई जे के, बी वन वेक्टर आपका three minus sixteen seven, B two vector आपका थ्री एट माइनस फाइव। तो इस तरह से बी वेक्टर हुआ आपका अस्सी माइनस छप्पन माइनस जे माइनस पंद्रह माइनस इक्कीस प्लस के इंटू चौबीस अड़तालीस। ये हो गया twenty four I plus thirty six J seventy two K, ये बी वेक्टर हुआ। और ए वेक्टर यानी ये कोऑर्डिनेट ए वेक्टर हुआ आपका I plus two J minus four K, इसलिए equation of required line, vector equation of required line, क्योंकि हमें वेक्टर फॉर्म में पूछा था, तो वो होगा आपका आर वेक्टर बराबर आर वेक्टर बराबर ए प्लस लैम्डा बी, यानी ए की जगह I plus two J minus four K plus lambda times B की जगह twenty four I plus thirty six J plus seventy two K. ये इक्वेशन ऑफ रिक्वायर्ड लाइन हुई। ठीक, ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। इसमें एक काम और किया जा सकता है, I plus two J minus four K plus इसमें से ट्वेल्व कॉमन निकालें तो ट्वेल्व लेमडा तो हो गया two I plus three J plus six K, और ट्वेल्व लेमडा कांस्टेंट ही है तो इसको मैं अगर टी मान लूँ, ये आपकी इक्वेशन हो गई। ये भी आंसर यहाँ छोड़ देंगे तो ये भी करेक्ट है, पीछे से मैच करा रही हूँ तो ये आपका आंसर आएगा।
तो अगर आप यहाँ भी छोड़ेंगे ये भी करेक्ट है और ये आंसर भी करेक्ट है। पीछे का ये आंसर इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये अनुपात था, डायरेक्शन रेशियोज ये और ये दोनों पैरेलल हैं, तो बी वेक्टर ऐसी, ऐसा आपका रेखा है जो पैरेलल हो इस लाइन के, तो ये लाइन भी इसके पैरेलल है, ये भी इसके पैरेलल है, तो बोथ आर करेक्ट। ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन ये कहता है प्रूव that एक प्लेन है जिसका इंटरसेप्ट ए बी सी है, तो equation of plane having intercept, intercept मतलब अंतःखंड, A B C on respective axis, यानी प्लेन का समी, एक प्लेन है, a plane having intercept A B C, यानी एक तल है जो एक्स एक्सिस पे ए दूरी पर काटता है, वाई एक्सिस पे बी दूरी पे काटता है, जेड एक्सिस पे सी दूरी पे काटता है। उसका ओरिजिन से जो डिस्टेंस है पी यूनिट है। तो पहले तो मैं लिखूं इक्वेशन ऑफ प्लेन जब इंटरसेप्ट फॉर्म में, तो ये होती है x upon A plus Y upon B plus Z upon C equal to one is equation of plane in intercept form, अंतःखंड रूप में। अंतःखंड रूप में जो आपका समीकरण होता है तल का, वो ये है। ये आपका, अ, इक्वेशन ऑफ प्लेन हो गया। अब इस प्लेन का आपका मूल बिंदु से जो दूरी है, जीरो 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 से जो दूरी है वो आपकी दे रखी है पी, वो डिस्टेंस जो दे रखा है वो पी दे रखा है, तब आपको ये निकालना है। तो अब मूल बिंदु से दूरी ये कैसे निकालेंगे, तो आपका सूत्र था कार्टेशियन फॉर्म में मूल बिंदु से जो दूरी है, अगर एक, मैं फॉर्मूला लिख लेती हूँ फिर से फॉर्मूला बता देती हूँ। अगर एक equation of plane A x plus B Y plus C Z plus D equal to zero एक इक्वेशन ऑफ प्लेन है, किसी point x one Y one Z one से इस प्लेन की जो दूरी है, डिस्टेंस है, वो था आपका A x one plus B Y one plus C Z one plus D upon under root A square plus B square plus C square, ये आपका डिस्टेंस होता है। तो अब इसको कंपेयर करेंगे तो ए की जगह आएगा वन अपॉन ए, इसको और उल्टा यहाँ लिया, ये x upon A Y upon B plus Z upon C minus one equal to zero. इस तरह से आप कंपेयर करेंगे तो ए हो गया वन अपॉन ए, बी हो गया वन अपॉन बी, सी हो गया वन अपॉन सी और डी की वैल्यू हो गई माइनस वन। और अब यहाँ रख देंगे, और ये जो डी दे रखा है, पी दे रखा है, तो डी की जगह पी ए एक्स वन यानी एक्स वन कितना है? ज़ीरो, बिंदु जो हो गया एक्स वन, तो अब एक्स वन कितना हो गया? ज़ीरो, तो one upon A into zero plus one upon B into zero plus one upon C into zero, D की जगह minus one upon under root one upon A का square plus one upon B का square plus one upon C का स्क्वायर। दोनों तरफ का स्क्वायर कर देंगे तो ये माइनस खत्म हो जाएगा, one upon one upon A square plus one upon B square plus one upon C square आ जाएगा। ये पूरा इधर ले आइए तो one upon A square plus one upon B square plus one upon C square, ये दोनों एक्सचेंज हो रहे हैं वन अपॉन बी स्क्वायर। यही कंडीशन आपसे पूछी थी। तो ये आपका था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। मैं फिर से इसे समझा रही हूँ। कहा था, ये कहते हैं कि एक प्लेन का प्लेन है, वो प्लेन एक्स एक्सिस पे ए इंटरसेप्ट, वाई एक्सिस पे बी इंटरसेप्ट, सी एक्सिस पे जेड एक्सिस पे सी इंटरसेप्ट काटता है, यानी एक्स एक्सिस पे ए अंतरखंड काटता है, वाई एक्सिस पे बी अंतरखंड काटता है, जेड एक्सिस पे सी अंतरखंड काटता है। तब डायरेक्ट फॉर्म में वो इक्वेशन हम जो निकालते थे वो x upon A plus Y upon B plus Z upon C बराबर वन, हमने इक्वेशन मान ली। इंटरसेप्ट फॉर्म में इक्वेशन यही होती है, स्टैंडर्ड इक्वेशन। फिर कहते हैं ज़ीरो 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 से, यानी ओरिजिन से आपका जो डिस्टेंस है वो पी दिया हुआ है, तो किसी point x one y one Z one से किसी plane A X plus B Y plus C Z plus D equal to zero का जो डिस्टेंस का फॉर्मूला है वो ये रहा। और अब x one y one Z one यानी ज़ीरो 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 और A B C is one upon A one upon B one upon C रखकर आपने कैलकुलेशन किया और आपको यही आंसर चाहिए था, यही आपको शो करना था। ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर। कहते हैं डिस्टेंस बिटवीन टू प्लेन्स निकालना है। पहला प्लेन है two x plus three y plus four z is equals to four और दूसरा प्लेन है four x plus six y plus eight z is equals to twelve. अगर हम ध्यान से देखें दोनों प्लेन पैरेलल हैं क्योंकि इनके नॉर्मल्स पैरेलल हैं, क्योंकि नॉर्मल का जो डायरेक्शन रेशियोज हैं टू थ्री फोर यानी two upon four, three upon six, four upon eight, इनकी रेशियोज जो है डायरेक्शन रेशियोज की रेशियो जो है वो इक्वल है तीनों की। इसका मतलब प्लेन वन और प्लेन टू क्या हो गए, पैरेलल हैं। जब दो प्लेन पैरेलल होते हैं तो इनके बीच का डिस्टेंस ये क्या होता है, ओरिजिन से डिस्टेंस ही होता है इनका। तो जो इनका डिस्टेंस होगा ओरिजिन से, इनको हम पहले जो ओरिजिन से डिस्टेंस होगा वो होगा D one minus D two upon under root, बल्कि एक काम करेंगे इसे, ये दोनों पैरेलल हैं तो इसे हम क्या करते हैं, इसे टू से डिवाइड कर देते हैं तो two x plus three y plus four z is equals to six, ये आपका दूसरा प्लेन हो गया। पहला प्लेन और ये दूसरा प्लेन, और अब इनके बीच का डिस्टेंस हो गया सीधा सा सिक्स माइनस फोर, यानी ये अगर आपका L x plus M y plus N z बराबर डी के फॉर्म में अगर समीकरण होता तो ये डी क्या होता है, ओरिजिन से डिस्टेंस होता उस प्लेन का। अब ये पहला प्लेन है, लेकिन ये डायरेक्शन रेशियोज हैं, डायरेक्शन कोसाइंस नहीं है। तो डायरेक्शन रेशियोज में को हम कोसाइन में कैसे चेंज करेंगे, टू थ्री फोर के तीनों के स्क्वायर के सम से सबको डिवाइड करेंगे। तो पहला प्लेन दोबारा से टू अपॉन, पहले मैं इनका अंडर रूट ही लेती हूँ, two square plus three square plus four square, चूँकि दोनों में, दोनों की दोनों प्लेन में अब यही कोफिशिएंट बन जाएँगे, तो इसको बना लिया चार प्लस नौ प्लस सोलह यानी अंडर रूट ट्वेंटी नाइन। तो आप जो पहले प्लेन को दोबारा लिखेंगे two upon under root twenty nine x three upon under root twenty nine y plus four upon under root twenty nine z is equals to four upon under root twenty nine, ये पहला प्लेन हो गया। और दूसरे प्लेन को भी हमने क्या बना दिया, ये इस यहाँ पाई टू को two upon under root twenty nine x plus three upon under root twenty nine y plus four upon under root twenty nine z is equals to six upon under root twenty nine, ये दूसरा प्लेन हो गया। अब ये इस फॉर्म में इक्वेशन हो गई। जब ये डायरेक्शन कोसाइंस होते हैं तो ये क्या होता है, ओरिजिन से डिस्टेंस होता है। तो ये प्लेन में अब ये डायरेक्शन कोसाइंस बन गए, डायरेक्शन रेशियोज नहीं रहे, क्या बन गए, डायरेक्शन कोसाइंस। तो डायरेक्शन कोसाइंस में ये मूल बिंदु से पहले प्लेन की दूरी, ये मूल बिंदु से दूसरे प्लेन की दूरी, इसलिए दोनों प्लेन के बीच में दूरी six upon under root twenty nine minus four upon under root twenty nine, तो ये हो गया two upon under root twenty nine, दोनों प्लेन के बीच की दूरी हो गई। ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, और ये डी पार्ट जो डी इसका ऑप्शन था वो इसका करेक्ट ऑप्शन है। तो ये था आपका क्वेश्चन ट्वेंटी टू। आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर। Question number twenty three last question है कि दो प्लेन्स दे रखे हैं, क्या ये पैरेलल हैं या इंटरसेक्ट करते हैं, क्या इनके ये देखना है। तो ये पहला प्लेन है two x minus y plus four z is equals to five, दूसरा प्लेन है five x minus two point five y plus ten z is equals to six. तो ये आपका, अगर मैं इस पूरे को 2.5 से मल्टीप्लाई कर दूँ ऊपर वाली इक्वेशन को, या यूँ कह लो टू अपॉन फाइव इनकी ratio minus one upon two point five, तो ये बन गया माइनस माइनस दोनों प्लस हो गए टेन अपॉन ट्वेंटी फाइव, यानी फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, और तीसरा रेशियो है फोर अपॉन टेन यानी टू अपॉन फाइव। तो इनकी रेशियोज जो हैं वो दोनों बराबर हैं। तो इस तरह से ये दोनों क्या हो गए, पैरेलल हो गए एक दूसरे के, दोनों प्लेन पैरेलल हो गए। तो बी वाला ऑप्शन करेक्ट है। तो इस तरह से ये आपकी एक्सरसाइज हुई और ये चैप्टर पूरा हुआ। अगले वीडियो में इससे अगले चैप्टर लीनियर प्रोग्रामिंग को करेंगे हम। Thank you.